Welcome to our channel Exam Cracking Mind. दोस्तों, मैं आज आप लोगों को ऐसे स्किल के बारे में बताने जा रहा हूँ कि अगर ये स्किल आप लोग सीख लेते हैं तो आपको झारखंड में सरकारी नौकरी लेने से कोई नहीं रोक सकता। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ एलडीसी और स्टेनो post की। दोस्तों, मैं बता दूँ कि 2015 में JSSC के द्वारा झारखंड सचिवालय में निम्न वर्गीय लिपिक यानी कि एलडीसी और Stenographer यानी कि आशुलिपिक पद के लिए बहाली निकाला गया था। एलडीसी पद के लिए एक सौ बहत्तर और Stenographer के लिए छियानवे सीट निकाला गया था। जी हाँ दोस्तों, और मैं बता दूं कि केवल एक बच्चे का सिलेक्शन जो हुआ था अंतिम रूप से हुआ था इस एग्जाम में। अब ऐसा क्यों हुआ था मैं आप लोगों को बताऊंगा आगे, देखिए। और ये जो एक बच्चे का सिलेक्शन हुआ था केवल स्टेनो पद के लिए हुआ था। एलडीसी पद जो है आप लोगों का पूरा सीट जो है एलडीसी का खाली रह गया था। स्टेनो का केवल एक बच्चे का सिलेक्शन हुआ और एलडीसी का पूरा सीट खाली रह गया था। अब वर्तमान में मैं बता दूं कि लगभग दो दिसंबर को हेमंत सोरेन के द्वारा कार्मिक विभाग को संबोधन किया गया था विभिन्न पद को लेकर के, JSSC जेपीएससी पद को लेकर के। तो बता दूं, देखिए, वर्तमान में झारखंड सचिवालय में आशुलिपिक के यानी Stenographer के चार सौ चौवन पद स्वीकृत हैं, जिसमें केवल दो कार्यरत हैं और वर्तमान में चार सौ बावन सीट जो है वो खाली है। और देखिए, ये दो दो सीट है, जैसा कि मैंने बताया कि एक 2015 में जो बहाली निकाला गया था JSSC के लिए, उसमें केवल एक बच्चे का सिलेक्शन हुआ था, यानी कि पहले से केवल एक बच्चा जो है वो कार्यरत था सचिवालय में एज ए स्टेनो post के लिए, आशुलिपिक पद के लिए, और 2015 में एक बच्चे का सिलेक्शन हुआ मात्र। तो केवल दो लोग ही कार्यरत हैं Stenographer झारखंड सचिवालय में, चार सौ बावन सीट खाली है। और दूसरा, अगर आप लोग एलडीसी का बात कीजिएगा निम्न वर्गीय लिपिक का, तो 524 स्वीकृत पद हैं टोटल, जिसमें से केवल वर्तमान में 99 कार्यरत हैं और 425 सीट खाली है। और इसमें तो जो 2015 में जो एलडीसी का जो पद निकाला गया तो उसमें तो किसी बच्चे का सिलेक्शन ही नहीं हुआ। जो निन्यानवे पहले से कार्यरत थे वही कार्यरत हैं, जो सीट निकाला गया उनका, उनमें से किसी का सिलेक्शन नहीं हो पाया 2015 सीजीएल में। अब ऐसा क्यों हुआ, ऑफिशियली जो JSSC का नोटिफिकेशन है उसके आधार पर हम लोग देखते हैं। अब हम लोग इसका ऑफिशियल देख लेते हैं जो JSSC के द्वारा बहाली निकाला गया था कि कितना Typing स्पीड रखा गया था और कितना स्पीड रखा गया था Shorthand के लिए कि बच्चों का सिलेक्शन नहीं हो पाया। तो देखिए, ये 2015 में जो बहाली आया आपका झारखंड सचिवालय में एलडीसी post के लिए एक सौ बहत्तर सीट के लिए निकाला गया था ये बहाली, ठीक है। योग्यता ग्रेजुएशन रखा गया था। इसी तरह से आप लोगों का जो दूसरा है Stenographer post के लिए, देखिए आशुलिपिक सेवा, ये आप लोगों का जो है 96 post के लिए निकाला गया था आप लोगों का बहाली। और इसमें भी जो है आप लोगों का ग्रेजुएशन रखा गया था आप लोगों का योग्यता। और मैं बता दूं कि जो परीक्षा का जो स्वरूप था वो देखिएगा, एलडीसी में दो रिटन एग्जाम थे, पीटी मेंस दो एग्जाम था और इसके अलावा टंकण जांच था। और मैं बता दूं वर्तमान में हेमंत सोरेन ने ये निर्णय लिया है कि वर्तमान में जो भी ये दोनों एलडीसी और सचिवालय का जो post है तो इनका जो परीक्षा का जो नियमावली है उसमें संशोधन किया जाएगा। जैसे मैं बता दूं कि जो ये जो पीटी होता था, पीटी एक पेपर हो गया इसमें, और मेंस में तीन पेपर होते थे, जिसमें एक क्वालिफाइंग था और दो मेरिट पेपर था। और जैसा कि हम लोग अभी जानते हैं कि वर्तमान में जितना भी एग्जाम हो रहा है, जैसे JSSC CGL वगैरह जो भी, तो उसमें एक लिटरेचर पेपर शामिल किया गया है। तो उम्मीद है कि आप लोगों का ये जो अभी नियमावली संशोधन होगा तो उसमें लिटरेचर पेपर शामिल किया जाएगा और Typing स्पीड भी घटाया जाएगा। तो ये आप लोगों का देखिए, ये तो हो गया सिलेबस। तो आप लोगों को सिलेबस देखने की ज़रूरत नहीं है अभी फ़िलहाल, क्योंकि आप लोगों का सिलेबस में चूँकि संशोधन किए जाने का निर्णय लिया गया है, तो जब संशोधन हो जाएगा तो मैं बताऊंगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट में आते हैं कि क्यों लड़कों का सिलेक्शन नहीं है। देखिए, टंकण जो जांच हुआ था उसमें 30 वर्ड पर मिनट कंप्यूटर में Typing रखा गया था। 10 मिनट में आप लोगों को 300 वर्ड टाइप करना था, यानी कि 30 वर्ड पर मिनट हिंदी Typing आप लोगों को टाइप करना था। और सबसे बड़ी बात कि डेढ़ प्रतिशत से अधिक गलतियां नहीं हो सकती है, यानी कि आप लोग जो है मैक्सिमम डेढ़ प्रतिशत ही गलती कर सकते हैं। तो ये काफ़ी टफ हो जाता है हिंदी वालों के लिए। लेकिन वर्तमान में जैसा कि मैं बता दूं कि जो पंचायत सचिव के अभ्यर्थियों के द्वारा जो स्किल टेस्ट हुआ और जो LDC post के लिए जो स्पीड रखा गया था वो 25 वर्ड पर मिनट रखा गया था स्पीड 30 के जगह। और जो एरर था वो दो प्रतिशत तक आप लोग जो है ये जो यहाँ पर डेढ़ प्रतिशत रखा गया था, वर्तमान में पंचायत सचिव में दो प्रतिशत एरर आप लोग कर सकते थे, यानी 98% एक्यूरेसी रखा गया था। तो इससे काफ़ी सहूलियत लोगों को ही इसमें पंचायत सचिव वाला और जो LDC exam में, और उम्मीद है कि आप लोगों का ये जो है स्पीड जो है वो घटा दिया जाएगा, जो भी आप लोगों का नियमावली संशोधन होगा। चूँकि पिछली जो कैबिनेट थी, अब पिछली कैबिनेट कहने का मतलब पिछला जो सरकार था रघुवर दास का, तो उसमें ये निर्णय लिया गया था कि आप लोगों का जो Typing स्पीड है, जितना भी एग्जाम है झारखंड में, Typing स्पीड जो है वो 25 वर्ड पर मिनट रखा जाएगा और जो एरर है वो उसको घटा करके आप लोगों का पाँच प्रतिशत जो है आप एरर कर सकते हैं, 95% एक्यूरेसी किया जाएगा। ऐसा डिसीजन लिया गया था रघुवर दास का। एक बार कैबिनेट बैठा था, तो चूँकि अभी नई सरकार बन गई है तो वो जो है लागू नहीं हो सका, लेकिन उम्मीद है कि आप लोगों का ये जो हेमंत सोरेन जो है आप लोगों का ये लागू करेगी। तो सिलेबस में भी चेंज होगा और आप लोगों का जो Typing और स्टेनो का पैटर्न है उसमें भी चेंज होगा। अब देखिए स्टेनो का जो है, स्टेनो का भी एग्ज़ाम तीन चरण में लिया गया था, लेकिन रिटर्न जो है केवल एक रिटर्न लिया गया था आप लोगों का स्टेनो में। जैसे कि LDC में दो एग्जाम लिया गया, पीटी और मेंस, लेकिन इसमें केवल एक रिटर्न एग्जाम लिया गया, केवल मेंस। और दूसरा है आप लोगों का टंकण, तो जो टंकण है वो आप लोगों का सेम रखा गया था जो LDC में है, यानी कि तीस वर्ड पर मिनट, और आप लोगों का डेढ़ प्रतिशत ही आप लोग गलत कर सकते हैं। और उसके बाद है ये जो Stenographer जो परीक्षा है, इसका अगर आप देखिएगा तो इसका स्पीड कितना रखा गया था, तो इसमें मैं बता दूं, देख सकते हैं 320 शब्दों को 80 वर्ड पर मिनट के हिसाब से आप लोगों को चार मिनट में आप लोगों को टाइप कर देना था, जो भी आप लोगों का प्रोसेस है इसका Stenographer का। दोस्तों मैं बता दूं कि Stenographer में क्या है कि एक तो बच्चे जल्दी सीखते नहीं हैं Stenographer, और जो सीखते भी हैं तो इंग्लिश में सीखते हैं। लेकिन झारखंड में जो आप लोगों का Typing और स्टेनो है पूरा पूरी हिंदी में काम होता है, चाहे सचिवालय हो चाहे जितना भी विभाग हो सरकारी। तो जो बच्चे हिंदी में अगर Typing और स्टेनो सीख लेते हैं उन लोगों का जो सिलेक्शन है वो एकदम कंफर्म हो जाएगा। स्टेनो अगर कोई बच्चा सीख लेता है तो उसका तो निर्विरोध सिलेक्शन हो जाएगा, क्योंकि उसका कोई कॉम्पिटिटर ही सा, सामने नहीं आएगा। और LDC चूँकि पंचायत वाले काफ़ी LDC करके अपना स्पीड मेंटेन कर ली है तो उन लोगों का थोड़ा सा हो सकता है। देखिए होता क्या है, जनरली ऑलराउंडर खोजता है कोई भी, आज कोई प्राइवेट कंपनी हो या सरकार हो, वो चाहता है कि ऑलराउंडर ऑलराउंडर बंदा जो है वो मेरे पास आए काम करने के लिए। जो पढ़ने में बहुत तेज़ होते हैं, आँख फोड़ लेते हैं पढ़ पढ़ के, तो जो पढ़ाई में तेज़ होते हैं उन लोगों का Typing वगैरह उतना उसमें इंटरेस्टेड नहीं रहते हैं या स्टेनो में। और जिसका स्टेनो में बहुत अच्छा कमांड है या Typing जिसका 40-50 वर्ड पर मिनट है, जो कचहरी में बैठ करके Typing मार रहे हैं बैठ करके, तो उन लोगों का क्या होता है कि रिटर्न में कमांड नहीं होता है, उतना पढ़े लिखे नहीं होते हैं, बस स्पीड पूरा है। तो होता क्या है कि कॉम्बिनेशन नहीं मिल पाता है, जिसका Typing स्पीड अच्छा है उसका रिटर्न अच्छा नहीं है, और जिसका रिटर्न अच्छा है उसका Typing अच्छा नहीं है। तो ये कॉम्बिनेशन नहीं मिल पाने के कारण होता क्या है कि सिलेक्शन नहीं हो पाता है। तो इसीलिए मैं आप लोगों को जोर दे रहा हूँ कि अगर अब आप लोग अभी से ही Typing और स्टेनो शुरू कर देते हैं तो आप लोग सीख लेते हैं तो आप लोगों का सिलेक्शन जो है एकदम निश्चिंत है। और ये दोस्तों ये ऐसा post है कि आप लोगों का भीड़ से हट के है। जनरली बाकी जो post है, जैसे जो भी post है, मैं नेगेटिव नहीं कर रहा हूँ, आप लोग मेहनत करेंगे तो सब post में आप लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा। बट ये ऐसा है कि भीड़ से थोड़ा सा हट के बहुत कम लोग ही जो है इस तरह के post को आप लोग इस तरह में जो बहुत से कम लोग जो है इतना मेहनत करते हैं या इंटरेस्टेड लेते हैं। तो आप लोग जो है इसको अगर सीख लेते हैं Typing और स्टेनो तो आप लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा। और मैं बता दूं कि मैं आप लोगों को Typing और जो Stenographer का जो Classes है एक्सपर्ट के द्वारा वो भी आप लोगों का कराया जाएगा। अगर आप लोग इंटरेस्टेड होंगे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, अगर आप लोग इंटरेस्टेड होंगे तो उसका भी क्लास एक्सपर्ट के द्वारा आप लोगों का ऑनलाइन कराया जाएगा। बहुत सारे लोग हवा उड़ाए हुए हैं कि बहुत ज़्यादा मतलब टफ है, स्टेनो नहीं हो पाता है, तो मैं बता दूं ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आप लोगों को आ रहा है तो ईजी है, नहीं आ रहा है तो टफ है, तो बस वही वाला प्रोसेस है। तो मैं दोस्तों बस यही बताना चाह रहा था आप लोगों को कि ये एकदम नया स्किल है और इसको अगर आप लोग सीख लेते हैं तो आराम से आप लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा। और कुछ इंपॉर्टेंट वीडियोस का मैं लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जैसे JSSC CGL का स्ट्रेटजी का वीडियो जो तैयारी कर रहे हैं, इसके अलावा जो जितना कट ऑफ गया था, उसके अलावा मैंने एक वीडियो एक सीरीज चलाया था कि जितने भी कंफ्यूजिंग क्वेश्चन हैं जो पूछे जाते हैं बार बार, जनरली वही क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो कंफ्यूजिंग होते हैं, उसका भी एक मैंने सीरीज चलाया था, उसका भी मैं लिंक पे दे दूंगा। और जो कि जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ हैं झारखंड JSSC से रिलेटेड, तो मैं उसका मैं डिस्क्रिप्शन आप लोगों को दे दूंगा। डिस्क्रिप्शन में आप लोग जो है वहाँ पे जा कर के देख लीजिएगा।
और ये जो ऑफिशियल 2015 में निकाला गया था, वेबसाइट में तो अभी नहीं है, पहले से मेरे सिस्टम में डाउनलोड था तो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग देखना चाहेंगे तो देख लीजिएगा। जैसे ही नियमावली में संशोधन होगा मैं आप लोगों को सिलेबस जो है नया और जो भी नया नियमावली है अपडेट कर दूंगा। अभी तो चूँकि नियोजन नीति का जो मैटर सुप्रीम कोर्ट में है, उम्मीद है कि अभी जैसा कि आ, सुनने में आ रहा है कि आप लोगों का फरवरी के सेकेंड वीक में आप लोगों का फाइनल जो है वो जजमेंट सुनाया जाएगा। तो वो जैसे ही क्लियर हो जाएगा तो आप लोगों का बहाली भी आने लगेगा। और ये जो प्रोसेस है आप लोगों का जो Typing और ये वाला है, चूँकि ये अचानक से होने वाला चीज़ नहीं है, ये धीरे धीरे आप लोगों का कमांड होता है। तो आप लोग अगर अभी से ही लग जाइएगा तो आप लोगों का जब जब तक बहाली आएगा तब तक आप लोग रेडी रहिएगा। मैक्सिमम बच्चे क्या करते हैं कि जब बहाली आता है तब एक्टिव होते हैं। आप लोगों को वो काम नहीं करना है। बच्चे का वही बच्चे का सिलेक्शन होता है जो 365 डेज़ आप लोगों का अलर्ट रहते हैं। आज के वीडियो में बस इतना ही। जो बच्चे नए हैं हमारे चैनल पर, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसी तरह का वीडियो हम लोग अपलो-, अपलोड करते रहते हैं। और अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।